नमस्कार। नरेंद्र मोदी पर तानाशाही का आरोप लगाने वाली कांग्रेस स्वयं तानाशाही करती है। विरोधी आवाज़ों को कांग्रेस दबाती आई है, चाहे वो राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाना हो, फिल्मों पर बैन लगाना हो या किसी पत्रकार को जेल में डालना हो। कांग्रेस अपने विरोधियों की आवाज़ को दबाने में कोई कसर नहीं छोड़ती है। कर्नाटक की कांग्रेस सरकार ने Ajeet bharti पर FIR की है और ये FIR कांग्रेस ने क्लिप कटुआ यानी Zubair द्वारा Ajeet bharti के एक वीडियो की कटी हुई क्लिप पर की है। यह वही क्लिप कटुआ है जिसके कारण राजस्थान में कन्हैया लाल जी का मर्डर हुआ था, क्योंकि इसी ने नुपुर शर्मा की वीडियो की एक क्लिप काट कर फैलाई थी। अब इस क्लिप कटुआ ने Ajeet bharti की एक पुरानी वीडियो की क्लिप को काट कर चला दिया और कांग्रेस की कर्नाटक सरकार FIR भी कर देती है। Ajeet bharti ने अपने वीडियो में आचार्य प्रमोद कृष्णम के ही बयान का हवाला दिया था, किंतु क्लिप कटुआ ने वीडियो के एक हिस्से की क्लिप काटकर फैला दी। प्रमोद कृष्णम ने कहा था कि rahul gandhi ने कहा था कि सत्ता में आए तो राम मंदिर को हटा देंगे और बाबरी को पुनः लाएंगे। अब यह दावा Ajeet bharti ने तो किया नहीं, किंतु यदि फिर भी Ajeet bharti पर FIR उचित है तो एक FIR rahul gandhi पर भी होनी चाहिए, क्योंकि rahul gandhi ने पूरे चुनाव प्रचार में झूठ ही बोला था कि बीजेपी आरक्षण समाप्त कर देगी, संविधान बदल देगी। ये चुनाव का हिस्सा मान भी लिया जाए तो अभी कुछ दिन पहले ही rahul gandhi ने केरल में एक बयान दिया जिस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था। rahul gandhi ने कहा था कि बीजेपी केरल के लोगों को मलयालम नहीं बोलने देगी, इडली डोसा नहीं खाने देगी। rahul gandhi ने किन तथ्यों के आधार पर कहा कि बीजेपी आपको अपनी भाषा नहीं बोलने देगी? कम से कम Ajeet bharti ने आपके ही पूर्व नेता के बयान पर ही टिप्पणी की थी, किंतु Ajeet bharti पर FIR हो गई। क्या Ajeet bharti को अपनी बात रखने की स्वतंत्रता नहीं है? अब फ्रीडम ऑफ स्पीच का क्या हुआ? कांग्रेस और वामपंथी समर्थकों द्वारा लगातार झूठ बोलने पर भी किसी बीजेपी शासित राज्य में कोई FIR नहीं हुई। यदि कांग्रेस सरकार की तरह ही FIR करना फ्रीडम ऑफ स्पीच, लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करना है, तो बीजेपी शासित 22 राज्यों में ऐसा होने लगा तब क्या होगा? कुछ दिन पूर्व सब लोकतंत्र के रचित कौशिक के साथ भी ऐसा ही हुआ था, उन्हें अचानक उठा लिया गया। कल को मेरे साथ, आपके साथ, किसी के साथ भी ऐसा हो सकता है। किंतु हम बिना डरे कांग्रेस और वामपंथियों की तानाशाही और उनके इकोसिस्टम से लड़ते रहेंगे। हम सब Ajeet bharti के साथ खड़े हैं। हम पूरी शक्ति के साथ इनके पूरे इकोसिस्टम को बेपर्दा करते रहेंगे। हालांकि बीजेपी अपने समर्थकों के साथ उस तरह या किसी भी तरह खड़ी दिखाई नहीं देती है जैसे वामपंथियों का इकोसिस्टम अपने लोगों के साथ खड़ा होता है, परंतु उसके बाद भी हम यह लड़ाई लड़ते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद।